महुआ ने की दहेज के कारण आत्महत्या। रमेश धनकपुर गांव में किसानी करता है। बड़ी मुश्किल से दो वक्त की रोटी अपने परिवार के लिए कमा पाता है। रमेश की एक बेटी महुआ और दो बेटे हैं। बेटी सबसे बड़ी है और बेटे छोटे हैं। महुआ ने पांचवी पास कर लिया है। अब रमेश उसकी मैरिज के बारे में सोचने लगा क्योंकि उसके पास अब पैसा नहीं था जो अपनी बेटी को आगे और पढ़ा सके। रमेश अपने लड़की का रिश्ता लेकर लखन किसान के पास पहुंचा। पहले तो लखन बहुत ही खुश हुआ लेकिन जब रमेश ने उससे कहा कि उसके पास देने के लिए कुछ भी नहीं है तो लखन के तेवर बदल गए और कहने लगा मरे पास तो बहुत ही जमीन है। फिर उसने मैरिज करने से मना कर दिया। रमेश बहुत ही दुखी मन से घर वापस आ गया। घर जब आया तो सब लोग बहुत ही खुश थे और सोच रहे थे कि रिश्ता पक्का हो गया लेकिन बात तो कुछ और थी। शाम को रमेश अपनी पत्नी को सब कुछ बताने लगा और उसकी पत्नी की आंखों से आंसू निकल पड़े। रमेश और उसकी पत्नी को लगा सब लोग सो गए हैं लेकिन उसकी बेटी महुआ चुपके से सब बात सुन रही थी और अपने आप को बेटी होने पर दोष रही थी। रात भर महुआ को नींद नहीं आई और सुबह उठकर उसने जहर खा लिया और हमेशा के लिए इस दुनिया को छोड़कर चली गई। दोस्तों कब तक महुआ जैसी लड़कियां आत्महत्या करेंगी, हम सब को जागरूक होना पड़ेगा। इस पोस्ट को इतना शेयर करो कि लखन जैसा दहेज लेने वाले लोग सुधर जाएं। आओ दोस्तों हम सब मिलकर संकल्प करें कि इस दहेज प्रथा को जड़ से उखाड़ फेंकेंगे। जय हिंद।